हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। चलिए देखते हैं कि latest update क्या आई हुई है M P G D S Madhya Pradesh Gramin Dak Sevak की ओर से। यह india post office की तरफ से अपडेट आती रहती है। आप इसे ट्विटर पर देख सकते हो, ट्विटर पर आपको नई नई अपडेट्स मिल सकती हैं। तो चलिए जानकारी लेते हैं कि m p gds का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के प्रोसेस क्या रहेगी। तो सबसे पहले तो हमको पता है कि एप्लीकेशन जो स्टार्ट डेट थी आठ छः दो हज़ार बीस थी, इस समय से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका था। लास्ट डेट जो है इकतीस छः दो हज़ार बीस थी, परंतु कुछ लोगों ने पेमेंट दे दिया था और अप्लाई नहीं किया था, इसीलिए जो है सात सात दो हज़ार बीस तक जो है कुछ पोस्ट कैंसिल हो जाने के कारण नई पोस्ट सेलेक्ट करने के लिए जो है आवेदन खुला था। और इसी समय उत्तराखंड का रिज़ल्ट जो है नहीं खुला था, लेकिन उत्तराखंड का जो है जल्द से जल्द रिज़ल्ट आ गया है। तो अब जो है इसमें पोस्ट टोटल अट्ठाईस सौ चौंतीस थी, two eight three and five. तो madhya pradesh gramin dak sevak 2020 का रिज़ल्ट कब तक आ जाता है, जैसे ही रिज़ल्ट आएगा तो आपके लिए एक नया वीडियो हम बना देंगे। और चलिए जानते हैं कि इसकी एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है। तो रिज़ल्ट आने की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो है अराउंड सितंबर। ऐसा नहीं है कि सितंबर में ही आएगा या अक्टूबर पे आएगा, बल्कि ये अगस्त में अभी कुछ दिन बचा हुआ है, छः सात दिन बचा हुआ है। तो इन दिनों जो है रिज़ल्ट बिल्कुल डिक्लेयर किया जा सकता है, क्योंकि टाइम हो चुका है डेढ़ मंथ। अब डेढ़ मंथ के बाद जो है कभी भी रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। ऑन एक एवरेज की हम बात करें तो एक एवरेज टाइम जो है पाँच मंथ का लगता है रिज़ल्ट आने में, क्योंकि अधिक से अधिक समय जो लगता है ग्यारह बारह महीने लगता है रिज़ल्ट आने में। और कम से कम टाइम जो है अभी हाल ही में हमने देखा है, जैसे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का रिज़ल्ट एक से डेढ़ महीने में जो है रिलीज कर दिया गया है। तो वैसे ही जो है मध्य प्रदेश का रिज़ल्ट भी जो है दो से तीन महीने में रिज़ल्ट आने की संभावना है। जैसे ही मध्य प्रदेश का रिज़ल्ट आता है तो आपके लिए एक नया वीडियो बना दिया जाएगा, जिसमें आप कट ऑफ बहुत आसानी से देख सकते हो। आप सोच रहे होंगे कि कट ऑफ पर वीडियो क्यों नहीं बना रहे। कट ऑफ पर इसलिए वीडियो नहीं बना सकते हैं क्योंकि कट ऑफ जो है हर एक एरिया की अलग-अलग रहती है और वो डिपेंड करती है उस एरिया में कितने परसेंट वाले लोग हैं। तो चलिए जानते हैं कि यदि आपकी जो है कट ऑफ में नंबर आता है और आपके पास मैसेज आता है तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो सबसे पहले तो आपको जो है आपकी टेंथ की मार्कशीट लगेगी, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा यदि आप ओबीसी और एस टी एस सी से है तो, और डिसेबिलिटी यदि आप में है, आपने अप्लाई किया है पी डब्ल्यू डी में, तो आपको ये लगेगा, बहुत ही ज़रूरी है। बाकी कंप्यूटर सर्टिफिकेट तो सभी के लिए अनिवार्य है, जो कि थ्री मंथ्स का लगता है। कंप्यूटर सर्टिफिकेट में D C A, P G D C A या थ्री मंथ्स का कोई भी लोकल, अ, मान्यता प्राप्त संस्था जो है यूनिवर्सिटी से, उसका थ्री मंथ्स का डिप्लोमा आप अप्लाई यहाँ पे लगा सकते हो सर्टिफिकेट।
तो रिज़ल्ट जो है लगभग सितंबर के एंडिंग तक आने की बिल्कुल फुल संभावना है, परंतु अभी अगस्त पर भी रिज़ल्ट आ सकता है। तो रिज़ल्ट की जो डिक्लेयर डेट हमने कहा कि एक एवरेज जो है फाइव मंथ्स लगता है, तो फाइव मंथ्स में तो बिल्कुल कंफर्म आ ही सकता है, क्योंकि जून में हमारा अप्लाई हुआ था, तो जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर ये जो है लगभग चार महीने में रिज़ल्ट आ सकता है। इसका कट ऑफ क्या रहेगा, जैसे ही रिज़ल्ट आएगा तो कट ऑफ आपको मालूम चल जाएगा। और इसको देखने के लिए, कट ऑफ चेक करने के लिए आपको A P post dot in पर जाना होगा, ये एक वेबसाइट है। और चलिए देखते हैं कि अभी आज की क्या अपडेट्स है। आज की अपडेट है कि मध्य प्रदेश ग्रामीण डाक सेवक की ओर से जो अट्ठाईस सौ चौंतीस पद निकाले गए हैं, इस पर अभी कोई अपडेट्स आनी बाकी है, धीरे धीरे अपडेट्स आएगी। और अभी ट्विटर एमपी पोस्ट की तरफ से कोई जानकारी नहीं मिली हुई है। जैसे कि उत्तराखंड का रिज़ल्ट जो है सात सौ चौबीस पोस्ट थी, जो कि डेढ़ महीने में आ चुका है, जो कि मध्य प्रदेश के ही साथ साथ अप्लाई हो रहा था और इसके साथ साथ हरियाणा का भी हो रहा था, परंतु हरियाणा की डेट बढ़ गई है, इसलिए इसका रिज़ल्ट तो अभी नहीं आएगा। और उत्तराखंड का जिस प्रकार से रिज़ल्ट आया है और उत्तर प्रदेश का रिज़ल्ट जैसे आया है, उसी प्रकार से जल्द से जल्द मध्य प्रदेश का रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। विद इन वन मंथ, सितंबर के एंडिंग तक तो लगभग मध्य प्रदेश का रिज़ल्ट आ ही जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि अगस्त के अभी एंडिंग तक या अगस्त में ही जो है मध्य प्रदेश का रिज़ल्ट आ सकता है। और वीडियो पाने के लिए, लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। चलिए फिर मिलते हैं एक नई अपडेट और एक नई खबर के साथ।